अरे भाई ये मैं क्या देख रहा हूँ, इतना बड़ा पिलेजर।
Flashback.
फिर से एक नई सुबह, एक नया दिन, लेकिन आज की नई सुबह हमारे वो पुराने से घटिया से घर में नहीं हुई है, क्योंकि गाइस आपको तो पता ही है कि मैंने पिछली वाली वीडियो में दया के दादा को गलती से टपका दिया था, तो उसके वजह से दया के परिवार वाले बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए थे और गुस्से में आकर उन्होंने मेरे घर पे कब्जा कर लिया और वो अब मुझे मेरे ही घर में घुसने नहीं दे रहे। वो देखो वो अभी भी मेरे घर के एंट्रेंस पे ही घूम रहे हैं। यहाँ तक तो सब ठीक है, पर उन्होंने अब तो मेरे पूरे घर के धजे उड़ा दी। अब मैं चाहूँ तो भी मैं अपने पुराने वाले घर में नहीं रह सकता, क्योंकि जो मेरा बचा कुचा घर था वो भी दया की फूफा जी ने पिछली वाली वीडियो में पूरा तहस नहस कर दिया। इस सब की वजह से मैं पिछले दो दिन से अपने घर के बाहर इस झोपड़ी में रह रहा हूँ। मेरा तो जब भी ठीक है गाइस, मेरे तो पूरे परिवार को भी दया के परिवार वालों ने घर से बाहर निकाल दिया। देखो वो रहे बेचारे, ये लोग भी पिछले दो दिन से सेंटा की गाड़ी में ही बैठे हुए हैं। आप समझ लो कि इतने डर चुके हैं कि सेंटा की गाड़ी से नीचे उतरने का नाम ही नहीं ले रहे। चलो भाई लोग दो दिन हो गए हैं, अब तो नीचे उतर जाओ।
I am not interested यार।
देखा गाइस कैसे इन लोगों की फटी पड़ी है। मुझे मालूम है कि आप अभी ये सोच रहे होंगे कि ये सब तो नमूने हैं, लेकिन बाबूजी दिखाई क्यों नहीं दे रहे। तो गाइस दया के परिवार वालों ने मुझसे बदला लेने के लिए अपने दुश्मन के साथ मिलकर अपने बाबूजी को किडनैप करवा दिया है। हाँ गाइस मैं उन लोगों की ही बात करूँ जो मैंने पिछली वाली वीडियो में आपको काले काले से दिखाए थे ना, वही अपने बाबूजी को उठा के ले गए। पता नहीं यार हमेशा बाबूजी भी मुसीबत क्यों आती है। अगर दया के परिवार वालों को बदला लेना ही था तो इनमें से किसी एक jethiya को ले जाते, इससे क्या होता कि उनका बदला भी निकल जाता और मेरी jethiya से जान छूटती। वैसे भी मुझे बहुत परेशान करके रखा है, पर यार यहाँ बात बाबूजी की है, इसलिए मेरे को बचाने जाना पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल मेरे को बाबूजी की किडनी बेचकर नया घर खरीदना है। ए भगवान, पता नहीं यार मैं नया घर देखने कब जाऊंगा, क्योंकि रोज कुछ ना कुछ मुसीबत आई जा रही है। मेरे को तो लगता है किसी की नजर लग गई है। एंड गाइस ये नजर एक ही चीज से हट सकती है, अगर आप लाइक और सब्सक्राइब कर दो तो। चलो ठीक है, जो हुआ सो हुआ, अपन तो चलते हैं बाबूजी को बचाने। पता नहीं बाबूजी किस हालत में होंगे, लेकिन जाने से पहले अपने को थोड़ी सी तैयारी करना पड़ेगी, क्योंकि मैंने सुना है दया के दुश्मन बहुत ही खतरनाक है। अगर अपन ऐसे ही उठ के चले गए तो हो सकता है वो अपने को टपका दे। नहीं भाई मैं तो रिस्क ले नहीं सकता, अपन तो सारी तैयारी करके ही चलेंगे। और उसके लिए अपने को जाना पड़ेगा बंदूक की दुकान पर। लेकिन यार मैं बंदूक की दुकान पे कैसे जाऊँ, क्योंकि पैदल जाना तो एकदम इम्पॉसिबल है। अरे आइडिया, चलो अपन एक काम करते हैं, सेंटा की गाड़ी ले चलते हैं, इसकी मदद से अपन दो मिनट में पहुंच जाएंगे और साथ में ही इन लोगों का थोड़ा घूमना भी हो जाएगा।
One hour later.
Okay guys, पूरे एक घंटे के सफर के बाद और पूरे रास्ते नमूनों की बकबक सुनने के बाद हम फाइनली वो गांव पहुंच गए हैं जहां पर बंदूक की दुकान बनी हुई है। ओके अब अपने को वहां आगे जाना है, बट अब अपने को आगे पैदल ही जाना होगा, क्योंकि सेंटा की गाड़ी इन गांव की पतली गलियों में फंस जाएगी। तो अपने को अब ये नमूनों को यहीं छोड़ के जाना पड़ेगा। वैसे भी ये लोग पूरे रास्ते इतनी बकवास कर रहे थे कि मेरा टोटल दिमाग खराब हो गया। अब मेरे को थोड़ी शांति चाहिए। ए सुनो तुम लोग, अगली बार मैं अपने साथ तुमको कहीं भी लेके नहीं जाऊंगा। देखो देखो कितने बेशरम है, अभी भी अपनी बातों में ही लगे हुए हैं। मेरी तो यार कोई परवाह ही नहीं है। छोड़ो इनको, अपन भी इनकी परवाह क्यों कर रहे हैं, अपन तो चलते हैं बंदूक की दुकान पर। मुझे मालूम है आप अभी सोच रहे होंगे कि ये बिल्डिंग क्या बंदूक की दुकान है, तो गाइज नहीं, ये तो वो अय्यर इडली की लैब है। बंदूक की दुकान तो इस गांव के पीछे है। तो फिर किसके इंतजार कर रहे हो? तो यार चलो फटाफट से एक मस्त बंदूक खरीदने चलते हैं। जब मैं एक साल पहले गाँव में आया था ना, तभी गाँव बहुत अलग था और साथ में ही यहाँ पर काफी ही सन्नाटा भी था। पर यार अभी गाँव में तो काफी ही बदलाव हो गए हैं और यहाँ की पॉपुलेशन भी बहुत ही ज्यादा बढ़ गई है। ये देखो इन्होंने कैसे मेरे को चारों तरफ से घेर लिया। ओ भाई लोग मेरे आसपास भीड़ लगाना बंद करो, यहाँ पर कोई भंडारा नहीं चालू है।
अरे यार ये तो सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। चलो भाई भाग लो यहाँ से, वरना ये लोग तो मेरे को दबाकर मेरा कचूमर निकाल देंगे। ओके गाइस मैं कैसे तैसे अपनी जान बचाकर भीड़ से तो निकल आया और आप मेरे सामने देख ही सकते हो कि हम फाइनली बंदूक की दुकान पहुंच गए हैं। पर एक सेकंड, बंदूक की दुकान भी काफी ही बदली बदली लग रही है, क्योंकि एक साल पहले जब मैं यहाँ पर आया था ना तो यहाँ पर तो ऐसा कुछ भी नहीं था, पर अब तो देखो यहाँ बाहर भी बंदूकें लगा दी हैं। चलो अच्छा है, अपने को जो बंदूक चाहिए अपन यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर अंदर जाके वही बंदूक खरीद लेंगे। तो क्या अपन एक बार ही बंदूक की दुकान से पिस्तौल तो खरीद ही चुके हैं, तो फिर इस बार अपन यहाँ से एक मशीन पिस्तौल लेंगे और एक राइफल ले लेंगे ताकि दूर से ही पट से हेडशॉट लगा सकें, और साथ में ही ढेर सारे ये वाले बॉम्ब भी ले लेंगे, क्योंकि मैंने देर से सुना है वो जो दुश्मन है ना वो झुंड में अटैक करते हैं, तो अपन उस टाइम ये बॉम्ब उनकी झुंड में फेंक देंगे और वो सब एक बार में ही टपक जाएंगे। चलो भाई बंदूक तो सिलेक्ट कर ली है अपन ने, अब अंदर चल के सारी बंदूकें खरीद भी लेते हैं। ओहो माय गॉड, ये मैं क्या देख रहा हूँ? मेरे को तो लगा था कि इन्होंने बंदूक की दुकान को सिर्फ बाहर से ही बदला है, पर यार इन्होंने तो पूरी दुकान का अंदर से भी नक्शा बदल दिया है। लगता है इस दुकान के सेठ का पच्चीस दिन में पैसा डबल हो गया है, तभी तो उसने अपनी दुकान इतनी बढ़िया कर ली है, क्योंकि पहले जब मैं यहाँ पर आया था ना तो यहाँ पर सिर्फ ये बंदूक ही रखी हुई थी, पर अब तो देखो यार इन्होंने बंदूक के साथ साथ आर्मर का स्टॉक भी रख लिया है। देखो तो सही कितने ब्रांडेड क्वालिटी के आर्मर रखे हुए। चलो अपने लिए अच्छा अपन यहाँ से एक आर्मर भी खरीद लेंगे, दुश्मनों के साथ लड़ाई करते वक्त काम आएगा। चलो ये सब तो ठीक है, लेकिन इस दुकान का सेठ कहाँ है? अरे देखो वो रहा। अरे सेठ जी नमस्कार, आपने मुझे पहचाना?
नमस्कार दोस्तों।
मैं पहले भी आपकी दुकान से एक बंदूक लेके गया था, तो फिर यार इस बार भी दो बंदूक बना के दे दो ना।
पहली फुर्सत में निकल।
गाइज मुझे मालूम है आपको अभी ऐसा लग रहा होगा कि अंधा सेठ ने मुझे बंदूक देने से मना कर दिया है, तो गाइज ऐसा नहीं है। असल में क्या है, ये अंधा सेठ एक आंख से अंधा है, जिसकी वजह से इसको बंदूक बनाने में तकलीफ आती है, इसलिए इसने मना कर दिया। टेंशन मत लो अंधा सेठ, मैं खुद बंदूक बना लूंगा।
ठीक है।
वैसे भी गाइस ये पिस्तौल जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो ना, ये भी मैंने खुद नहीं बनाई थी। और पता है कैसे? ये जो सिलाई की मशीन यहाँ पर रखी है ना, जिस पर ये हथौड़ा और बंदूक की गोली रखी है, इसकी मदद से बस अपने को कुछ ज्यादा करना नहीं पड़ता है, इसमें से बंदूक सेलेक्ट करना पड़ती है और फिर उसको असेंबल करना रहता है बस। लेकिन उसके लिए अपने को बंदूक बनाने की सामग्री भी चाहिए होती है, तो उसका भी टेंशन नहीं है गाइस, क्योंकि ये बंदूक की दुकान पर यहाँ पर एक ऊपर स्टोर रूम है। देखो ये रहा, यहाँ से अपने को बंदूक बनाने का सारा सामान मिल जाएगा। तो ठीक है अपन एक काम करते हैं, ढेर सारा लोहा और बारूद रख लेते हैं। फैंटास्टिक। मुझे मालूम है अभी ये सोच रहे होंगे कि मुझे ये सब इतना कैसे मालूम है, तो गाइस मैं पहले भी यहाँ पर आ चुका हूँ और आकर यहाँ पिस्तौल बना चुका हूँ, इसलिए मुझे सब आइडिया है। चलो ठीक है, बहुत हो गई बात है, अब मस्त मैं की एक बंदूक बना लेते हैं। तो सबसे पहले अपन बनाएंगे मशीन पिस्तौल, और इसके लिए अपने को बस बीस किलो लोहा चाहिए। ओके लोहा डाल दिया है मैंने, अब करते हैं इसको असेंबल। और ये देखो गाइस अपनी मशीन पिस्तौल तैयार। मुझे मालूम आप सोच रहे होंगे कि मेरे पास पहले ही एक पिस्तौल है, तो फिर मैंने ये मशीन पिस्तौल क्यों बनाई। तो ये देखो गाइस अपनी ये पहली वाली पिस्तौल कितने धीरे चलती है, एकदम कछुए की तरह। पर अब मैं अगर ये मशीन पिस्तौल चलाऊं तो ये देखो इसकी गोलियां कितनी स्पीड में निकलती है, सामने वाले को बचने का मौका ही नहीं मिले। चलो भाई बहुत दिखा ली मशीन पिस्तौल, अब दूसरी बंदूक बना लेते हैं। अब अपन बनाएंगे राइफल। तो ठीक है, इसमें सिर्फ चौबीस किलो लोहा ही लगेगा, तो ये डालते हैं और करते हैं इसको असेंबल। ये देखो गाइस अपनी राइफल भी तैयार, और यार ये अपनी पिस्तौल से दिखने में कितनी बड़ी है और साथ में यार भारी भी। इसको तो यार दोनों हाथों से पकड़ना पड़ रहा है। हाँ मुझे मालूम है आप सोच रहे होंगे कि मैंने अब राइफल क्यों बनाई, तो गाइस ताकि मैं चुपके से दूर से ही दुश्मन को टपका सकूं।
इससे दुश्मन को मालूम ही नहीं पड़ेगा कि उस पर गोली किसने चलाई। समझ लो दूर से ही दुश्मन का काम तमाम। चलो भाई, अपनी दोनों बंदूकें तो तैयार हो गई हैं। अब बना लेते हैं अपन ढेर सारे बॉम्ब। हाँ ये रहे। इसके लिए भी अपने को बस लोहा और बारूद चाहिए। तो फिर ठीक है, बस अब फटाफट से ढेर सारे बॉम्ब असेंबल कर लेते हैं। ओके गाइस, अपने पास अब ढेर सारे बम के गोले भी आ चुके हैं और इसी के साथ अपन जंग पे जाने के लिए तैयार हो चुके हैं। अरे एक सेकंड, अपन आर्मर लेना तो भूल ही गए। तो फिर मैं कौन सा आर्मर लूँ? चलो ये वाला ले लेते क्योंकि काफी तगड़ा दिख रहा है। ओके फैंटास्टिक, अब अपन जंग पे जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन उससे पहले इन सब चीजों का पेमेंट कर दूं, फिर चलते हैं जंग पे। हाँ अंदर सेठ, ये सब चीजों का कितना हुआ?
डेढ़ सौ रुपया।
बस इतने से पैसे? ये तो मेरे पास हमेशा पड़े रहते हैं। अरे एक सेकंड, यहीं तो रखता हूँ मैं पैसे, कहाँ चले गए? एक बार अंदर चेक करता हूँ। अरे यार यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ तो बस jethiya का लीवर पड़ा है। मेरे को लगता है पैसे के रास्ते में गिर गए। अब यार मैं बंदूक कैसे खरीदूंगा? अरे भाई साहब मेरे पास पैसे तो नहीं है, लीवर चलेगा क्या?
ठीक है।
अरे वाह, ये भैया तो मान गए। तो फिर ठीक है, अपन इसको jethiya का लीवर दे देते हैं, वैसे भी मेरे कुछ काम का नहीं है। ये लो भैया लीवर पकड़ो और सारा सामान दे दो। ओके फाइनली अपनी जंग की तैयारी हो चुकी है। अब चलते हैं सीधा बाबूजी को बचाने, लेकिन जाने से पहले अपन बंदूक को थोड़ा ट्राई कर लेते हैं क्योंकि मैंने कभी ऐसी बंदूक चलाई नहीं है। तो ओके, सबसे पहले अपन ट्राई करते हैं ये राइफल वायर, इसे तो अपन काफी ही दूर का देख सकते हैं। अरे एक सेकंड, वहाँ पहाड़ पे कौन खड़ा है? ओ माय गॉड, ये तो वो अमंगस वाले हैं। अरे यार ये यहाँ कैसे आ गए? अगर इनको मालूम पड़ गया कि मैं यहाँ आया हूँ तो फिर ये तो मेरी वार्ड लगा देंगे। चलो भाई भाग लो यहाँ से, उससे पहले कि वो अमंगस वालों को मालूम पड़े। बंदूकों को ट्राई अपन दुश्मनों के अड्डे पे ही कर लेंगे। चल बाघा, सेंटा की गाड़ी आगे बढ़ा और एकदम 120 की स्पीड भगाना।
Just then.
ओके फाइनली हम वो लोकेशन में पहुंच गए हैं जहाँ पर अपने बाबूजी को किडनैप करके रखा है। आप वो सामने मेरे महल देख रहे हो, उसके अंदर ही अपने बाबूजी को बंद करके रखा है। हाँ मुझे मालूम है कि आप सोच रहे होंगे कि मुझे यहाँ का पता किसने दिया। तो गाइस मुझे यहाँ का पता दया ने दिया। मैंने जरूर उसके दादे को टपका दिया, पर वो अभी भी मेरा दोस्त है। चलो भाई बहुत हो गई बात है, अब चलते हैं बाबूजी को बचाने। लेकिन उससे पहले नमन को जंगल में कहीं छुपा देते हैं, वरना मालूम पड़े कि ये भी किडनैप हो जाए। ओके मेरे हिसाब से ये लोग अब सेफ रहेंगे। तो ठीक है, अब सीधा चलते हैं वो महल की ओर और दुश्मनों की वाट लगा देते हैं। मतलब उन लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरे बाबूजी को उठाने की? लगता है उनको मालूम नहीं कि उनका पाला किससे पड़ा है। दुश्मनों के दांत तोड़ के उनके हाथ में दे देता हूँ मैं। आई लो पहला दुश्मन। अरे भाई वो दुश्मन नहीं, वो तो बकरी है। मैं खामखा डर गया था। वही वहाँ से किसी ने तीर मारा। अरे भागो यहाँ से यार, मेरे को तो लगा था कि दुश्मन महल में मिलेंगे यार, पर ये तो जंगल में भी छुपे हुए हैं। ओ शिट, ये तो मेरे पे अटैक करने लग गया यार। ऐसा डर के काम नहीं चलेगा, मुझे उस पर काउंटर अटैक करना ही पड़ेगा। वो फाइनली मर गया। अब डरने की कोई बात नहीं है, लेकिन यार अब मेरे को एकदम फूक फूक के कदम रखना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है जंगल में पूरी तरफ दुश्मन फैले हुए हो। यार ये दुश्मन लोग मेरे साथ चीटिंग कर रहे हैं, लगता है इनको पहले से ही मालूम था कि मैं यहाँ आने वाला हूँ। चलो ठीक है, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, तो फिर आगे बढ़ते हैं। और एक सेकंड, इस साइड से कोई आवाज आया, लगता है वहाँ पर कोई दुश्मन छुप के बैठा हुआ है। अरे एक मिनट, अभी अचानक से कहाँ से आ गया? और ये मेरे को ऐसे घूर के क्यों देख रहा है? और सबसे बड़ी बात, इसके हाथ में टीएनटी क्या कर रहा है? क्या ये टीएनटी मेरे को फेंक के मारेगा? ओ शिट, ये तो मेरे पीछे पड़ गया। चलो भाई भागो यहाँ से, लगता है टीएनटी फेंक के मारेगा। ओ व्हाट, इसने यहाँ टीएनटी फेंक दिया। ओ भाई भागो भागो। आह बच गया यार, अब तो इसका बैंड बजाना पड़ेगा, बहुत तेज चल रहा है ये। क्या भाई समझता है क्या अपने आपको मेरे पे बॉम्ब फेंक के मारेगा ये? तेरे को ये दुनिया से उड़ा दूंगा, चल निकल यहाँ से। बड़ा आया मेरे से पंगा लेने। चलो इसको भी निपटा दे, पर यार मेरे को और भी ज्यादा डर लग रहा है। अभी तो ये दुश्मन एक एक करके आ रहे हैं तो ठीक है, पर यार जब झुंड में आएंगे तो पता नहीं क्या होगा। ओह माय गॉड, एक और दुश्मन, और इसके हाथ में तो हथियार भी है।
लेकिन इसकी तो एक सेकंड में ही हवा निकल गई। लगता है मेरे को डरने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुश्मन कमज़ोर लग रहा है। लेकिन जब भी मैं रिस्क लेने नहीं वाला, मैं एक बार इस पेड़ पे चढ़कर ऊपर से पूरे जंगल को अच्छे से देखूँगा, ताकि मुझे मालूम पड़ जाए दुश्मन कहाँ कहाँ छुप के बैठा है। ओके, मैं जंगल के टॉप पर तो आ गया हूँ, और यहाँ से मेरे को वो महल का टॉवर दिख रहा है। अरे टॉवर तो ठीक है, यहाँ से तो बाबूजी भी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब कि दुश्मनों ने अपने बाबूजी को महल के टॉप पर बंद कर रखा है। चलो पर एक काम करते हैं, पेड़ों पर से कूदी मारकर सीधा महल के टॉवर में घुस जाते हैं। आइला, किसी ने वहाँ से तीर मारा। अरे भाई भागो यहाँ से। इसका मतलब कि वो महल के ऊपर भी दुश्मन तैनात है। शिट यार, मेरे को इनको कहीं से चुपके से टपकाना पड़ेगा, क्योंकि इनके होते हुए महल के अंदर जा ही नहीं सकता। तो ठीक है, मेरे हिसाब से ये जगह सही रहेगी। यहाँ से तो मेरे कुछ बिगाड़ ही नहीं सकते, लोल। उनके तीर तो यहाँ तक पहुँच भी नहीं पा रहे, लेकिन मेरी बंदूक की गोली वहाँ तक पहुँच सकती है। इसे बोलते हैं मास्टर प्लान। तो ठीक है, यहाँ से एक एक करके सबको पेड़ डालते हैं। चलो पहला तो गया, ये दूसरा भी गया, और इसी के साथ ये तीसरा भी गया। सबका गेम फिनिश। चलो भाई, यहाँ से तो जाने का कोई रास्ता नहीं है। लगता है मेरे को नीचे से ही महल के अंदर घुसना पड़ेगा, वो भी दुश्मनों से लड़के, क्योंकि ऊपर से जाने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है। तो अच्छा, यहाँ से महल का एंट्रेंस है और अपन ने अभी ही यहाँ के दुश्मनों को टपकाया है, तो अब मेरे हिसाब से यहाँ का रास्ता साफ होना चाहिए। चलो भाई, रास्ता तो एकदम साफ है, तो इसलिए फटाफट से अंदर भागते हैं। ओहो भाई साहब, अंदर से तो दुश्मनों की आवाज आ रही है। लगता है बहुत सारे दुश्मन है अंदर। एक काम करते हैं, खिड़की से अंदर झाँक के देखते हैं। ओ माय गॉड, यहाँ तो बहुत सारे दुश्मन है, और ये दुश्मन तो और भी ज्यादा ताकतवर लग रहे हैं, क्योंकि इनके पास तलवार है। पर अपने को क्या टेंशन है, अपने पास तो बंदूक है, अपन सबको टपका देंगे। और एक सेकंड, अब ये कोई नमूना है? ये कोई दुश्मन तो नहीं? अरे ये तो मेरे को देख के भाग रहा है, फट्टू कहीं का। छोड़ो इसको, मैं इसके पीछे कहाँ टाइम पास कर रहा हूँ। अपन तो चलते हैं बाबूजी को बचाने। तो ठीक है, बंदूक को रिलोड मारते हैं और सीधा अंदर घुसकर दुश्मनों की वार्ड लगा देते हैं। आ जाओ सबके सब, मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा। तुम्हारे भाई, दादा, पापा सबको खत्म कर दूँगा। तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरे बाबूजी को उठाने की? चुन चुन के बदला लूँगा। आ जाओ बाकी के दुश्मन, कहाँ छुप के बैठे हो? अरे एक दुश्मन वो रहा, इसको तो मैं राइफल से टपकाऊंगा। ये भी खत्म। बाहर तो काफी ज्यादा आवाज आ रही थी, पर यहाँ तो बड़े ही कम दुश्मन है। लगता है सब मेरे से डर के भाग गए। ये देखो इसको, कैसे मेरे से डर के खोपचे में खड़ा हुआ है। देख रहे हो गाइस, कितना खौफ है मेरा यहाँ पर। मेरे को मारने की किसी की हिम्मत नहीं हो रही है। जा बच्चों, छोड़ दे तुझे, जी ले अपनी जिंदगी। चलो भाई, यहाँ के दुश्मनों की तो अपन ने सेटिंग कर दी है, अब चल के ऊपर के दुश्मनों की भी सेटिंग कर देते हैं। यहाँ तो एकदम सन्नाटा है, लगता है सब दुश्मन मेरे से डर के भाग गए। चलो अपने लिए अच्छा, अब सीधा चल के बाबूजी को बचा लेते हैं। अरे भाई, अभी अचानक से कौन आ गया? यार मेरे को लगा मैंने सबको टपका दिया है, अब बाबूजी को आसानी से बचा लूंगा, पर नहीं, अपनी किस्मत इतनी अच्छी कहाँ है। एंड में हमेशा कुछ ना कुछ गड़बड़ होनी ही है। शिट यार, हमें ये नीचे कहाँ टपक गया? एक काम करता हूँ, ये पेड़ पे चढ़ता हूँ और देखता हूँ कि ये साला है कौन जो बाबूजी को बचाने से रोक रहा है। यार मेरे को तो यार ये कोई रोबोट दिख रहा है, लगता है ये यहाँ का बॉस है, तभी तो कितना बड़ा है और लंबा भी। वहाँ पर एक कितनी खतरनाक आवाजें निकाल रहा है, लगता है बहुत ही ज्यादा गुस्सा है। अब तो यार मेरे को डर लग रहा है कि मैं इसको मार पाऊंगा कि नहीं। ओहो भाई साहब, ये कितना बड़ा है, और यार ये तो मार भी रहा है। अब क्या करूँ गाइस, समझ नहीं आ रहा है। ओ शिट, इसने मेरे को नीचे गिरा दिया। डरने से कुछ नहीं होगा भाई, अब यहाँ तक आ गए हैं तो बाबूजी को लेके ही जाएंगे। एक काम करते हैं, यहाँ से घुसते हैं और टपका देते हैं इस सांड को। ओहो शिट, ये तो पीछे आ गए मेरे, और इसमें गोली का भी कोई असर नहीं हो रहा है। पता नहीं कौन से लोहे का बना हुआ यार। व्हाट, ये तो टपक गया। क्या मैंने सही में उसको टपका दिया? वो दिखने में जितना खतरनाक रोबोट दिख रहा था वो उतना ही कमजोर निकला। लगता है भंगार से बनाया था। चलो छोड़ो, कैसे भी बना हो, क्या करना, अपन तो बाबूजी को यहाँ से निकाल लेते हैं। आ जाइए बाबूजी, आराम से आ जाइए, अब कोई टेंशन की बात नहीं, मैंने सबको टपका दिया है। जाइए बाबूजी, बाहर गाड़ी खड़ी है, जाके बैठ जाइए।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल।
सही में यार अपनी तो कोई इज़्ज़त ही नहीं है। हो गया फाइनली अपन ने बाबूजी को बचा लिया है, पर अब एक प्रॉब्लम हो गई है। ये जो सेंटा की गाड़ी है ना, इसमें सिर्फ़ चार लोगों की ही जगह है। इसमें जो मेरी जगह थी उस पर अब बाबूजी बैठ गए। तो अब मैं कहाँ बैठूं? अरे आइडिया, एक काम करते हैं, दो जेठियों में से एक जेठे को नीचे उतार देते हैं। चल उतर नीचे। ओके गाइस, मैंने जेठे को नीचे उतार दिया है, देखो वो रहा। अरे jethiya टेंशन मत ले, ऑटो पकड़ के आ जाना। चलो भाई लोग निकलते हैं घर के लिए। ओके गाइस, बड़ी ही मेहनत के बाद अपन फाइनली बाबूजी को घर लेके आ गए हैं। अब चलते हैं, चल के दया के परिवार वालों से बाबूजी के लिए थोड़ा खाना मांग लेते हैं। पता नहीं बाबूजी कितने दिन से भूखे होंगे। अरे एक सेकंड, मेरे घर के बाहर वहाँ कौन खड़ा है यार? ओ my God, ये छह फुट का आदमी कौन है? ये तो वो दुश्मन जैसे दिख रहा है। भागो यहाँ से यार, ये तो मेरे पीछे पड़ गया। मगर क्यों? लगता है ये वो दुश्मनों का बॉस है और मेरे से बदला लेने आया है। यार इसे बंदूक से तो कुछ भी नहीं हो रहा है। लगता है अब तो मैं गया।